हेलो दोस्तो आज बात करेंगे इसराइल देश के एगरिकल्चर मिरेकल के बारे में यानि इसराइल की जादूई खेती के बारे में जिहां आपने सही सुना इसराइल के जादूई खेती के बारे में जिस देश के पास 80% से जादा भूमी बंजर और पत्रीली हो जहाँ पर खीटी तो दूर की बाद घास तक नहीं उखती जिस देश में दुनिया की सबसे कम बारिस होती है इन सब विप्रीत कंडिशन के बावजूद इसराइल खेदी के मामले में दुनिया में नमबर वन देश है इस वीडियो में हम आपको इसराइल के आधुनिक किरसी तेकनिको यानि मौडन एगरिकल्चर टेकनलोजी के बारे में बताएंगे और साथ में बताएंगे कैसे इंडिया के किसान इसराइल की एगरिकल्चर टेकनलोजी का परियोग करके लाब उठा रहे हैं चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं अगर जानकारी पसंद आये ते वीडियो को लाइक कॉमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना भिले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीस हमारा चैनल सब्सक्राइब करें इस्राइल ने अपने किर्सी की समस्याओं को सुधारने के लिए सबसे पहले अपने देश में किर्सी अनुसंदान केंद्र बनाए यानि Agriculture Research Institute इस्राइल के पास दुनिया के सबसे बहतरी इन किर्सी अनुसंदान केंद्र हैं जहाँ पर खेती बाड़ी पसुपालन की आधुनिक पढ़ाई की जाती है यहाँ पर व्यग्यानिक दिन रात खोज में लगी रहते हैं कैसे फसल की उपच बढ़ाई जाए कैसे कम लागत में कम जमीन में जादा मात्रा और उच गुनुपता वाली फसल उगाई जाए इसके लिए इन अनुसंदान केंद्र पर भहुत से परियोग किये जाते हैं जैसे की फसल की पैदावार बढ़ाने के लिए बीजों की क्वालिटी को कैसे बढ़िया बनाये जा सके पानी का सई दंग से कैसे परयोग किया जा सके यानि कम पानी में अच्छी फसल कैसे उगाई जा सके फसलों में बीमारी ना लगे इसके लिए यहाँ पर high quality के जैविक कीट ना सक बनाई जाते हैं फसलों की देख भाल के लिए उन पर नज़र रखने के लिए यहां पर ड्रोन, कैमरा और सैटलाइट के माध्यम से नज़र रखी जाती है इनके खेतों में हाई टेकलोलोजी के सेंसर लगे हुए हैं जिनका काम यहां सुनिचित करना होता है कि कब फसलों को पानी चाहिए, कितनी मातरा में पानी चाहिए और फिर आटोमेटिक स्प्रिंकलर सिस्टम से फसलों को पानी दिया जाता है यह सारा का सारा काम आदुनिक मसिनों से अपने आप आटोमेटिक तरिके से होता है ना तो किसानों को इंडिया की तरह राद भर जगना पड़ता है ना ही पानी लगाने के लिए खेतों में महनत करनी पड़ती है इसराइल में अधिकतर खेट छोटे सायच के हैं क्योंकि इसराइल की भूमी पत्थरीली और पाड़ों पर है और वहाँ पर खेटी करना बहुत मुसकिल और चुनोती भरा काम है इस्राइल के लोगों ने कड़ी मेहनत और परिस्रम से वहाँ पर खेती करना शुरू किया और खेती करने लाइक खेत बनाए इसलिए यह दिखने में तो छोटे साइच के हैं छोटे आकार के हैं लेकिन उच टक्निक की साहता से इन खेतों में बड़ी मात्रा में फसलों की पैदावार होती है जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हूँ इन खेतों को आर्टिफिशल फार्म भी कहते हैं जिसे ग्रीन हाउस फार्मिंग भी कहा जाता है इस्राइल की ग्रीन हाउस फार्मिंग बहुत ज़्यादा एडवांस है यहां के ग्रीन हाउस फार्म में आप कोई भी खेती कर सकते हूँ चाय वा ठंडे या ग्रम वातवरण की हो इसका कारण यह है कि आप इन खेतों में तापान को आसानी से कंट्रोल यानि नियंतरण कर सकते हो इसके लावा यहां पर सीचाय की बहुत अच्छी व्यवस्ता होती है जैसे कि ड्रिप इरिगेशन सिस्टम एडवांस स्प्रिंकलर सिस्टम आदी जिसमें ड्रिप इरिगेशन सिस्टम काफी फेमस है क्यूंकि एक तो यह काफी किफायती कम लागत का है दूसरा इसमें पाने की काफी बचत होती है ड्रिप इरिगेशन सिस्टम में खेतों में पाने के पाइपों का जाल बिचाय जाता है और फिर इन पाइपों में छोटे छोटे छेत के जाते हैं और इन्हें इस तरह से लगाया जाता है कि जहांपर पेडिया पौदे की जड़ है वहीं पर पाने की बूंद धीरे धीरे और इस तक्निक से पानी की काफी बचत होती है साथ में पौदों को उचित मातरा में पानी प्राप्त होता है और मिट्टी में नमी भी बनी रहती है इसराइल ने पसू पालन में भी बहुत ज़्यादा सफलता हासिल की है यहां की डेरी फार्मिंग की तक्निक पूरे विश्यू में फेमस है यहां की कमटराइज गाई एक दिन में औसतन 60 लीटर दूद देती है यहां की डेरी फार्मिंग में 100 से 1000 गाई होना आम बात है डेरी फार्मिंग का सारा काम आटोमेटिक मसीनों की साहिता से किया जाता है जैसे कि गायों को चारा खिलाना, उनकी साफ सफाई और दूद निकानने का सारा काम आधुनिक मसीनों से किया जाता है जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं इसराइल हर रोज किरसी में नए अविश्कार करता है जिसे पुरी दुनिया में उसे अलग पैचान मिली है इसराइल एक बहुत छोटा देश है भारत के उत्तर परदेश में 11 से ज़्यादा इसराइल समा सकते हैं इतना कम है इसराइल का छेत्र फल लेकिन इसके बावजूत इसराइल दुनिया के हर कोने में अपनी फल सब्जिया मसाले एक्सपोर्ट करता है चाए बड़ा देश हो या छोटा सभी इसराइल के घराक हैं इसका बड़ा कारण है हाई क्वालिटी इसराइल में खाने पेने के समानों में बिल्कुल भी मिलावट नहीं होती चाए बड़ा खेत में हो या फिर फैक्टरी में हाई क्वालिटी का हमेशा ध्यान रखा जाता है इस्राइल खाद्य समान के अलावा इस्राइल बड़े प्यमाने में किर्सी से जुड़ी टेक्नोलजी, एक्क्यूप्मेंट और जार दुनिया भर में बेशता है इंडिया में भी खेती में इस्राइल टक्निक का काफी परियोग होने लगा है जिसमें सामिल है सीचाइत तंत्र को सही डंग से परियोग में लाना इंप्रूव इरिगेशन सिस्टम, फसलों की पैदावार कैसे बढ़ाए जा सके वह भी सीमित भूमी में बीजों की गुणवत्ता को कैसे बढ़ाए जाए और इसके अलावा आटोमेटिक स्प्रिंग का सिस्टम का यूज करना और सबसे महत्य प्रूण, फसलों का चैन करना, किन फसलों से आपको ज़्यादा पैदावार मिलेगी कौन सी फसल आपकी मिट्टी, वातवरण में ज़्यादा मिल खाती है इन सब की जानकारी में इसराइल भारत के किसानों की बड़ी मदद कर रहा है आसा करता हूँ आपको याद जानकारी पसंद आए होगी अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कॉमेंट और शेर करें और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यू सो मच, धन्यवाद